नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आरके क्लासेस में। BPSC PT, बिहार सचिवालय एवं अन्य परीक्षाओं के लिए आज हम लोग ज्योग्राफी में पढ़ने वाले हैं ऑस्ट्रेलिया को। इससे पहले देखिए, हम लोगों ने महाद्वीप से संबंधित कई सारे जो अलग-अलग महाद्वीप का वीडियो कवर कर लिया है। यदि उसे आपने नहीं देखा है तो उसे आप देख सकते हैं। इसके अलावा चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, पास वाले बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। वीडियो अच्छा लगता है तो अधिक से अधिक लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। ऑस्ट्रेलिया फिगर को अगर आप ध्यान से देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा पापुआ न्यू गिनी। क्या दिख रहा होगा? Papua New Guinea. अब देखिए ये जो है ग्रीनलैंड के बाद दूसरा सबसे बड़ा द्वीप है। अच्छा, एक और बात बताना चाहेंगे कि अभी यूपी पीसीएस का जो एग्जाम हुआ, आप विश्वास नहीं करेंगे, बहुत सारा क्वेश्चन जो है डायरेक्ट मतलब जो है हम लोगों ने उसको कवर किया था, बहुत सारा क्वेश्चन था। बहुत अच्छा लगा देख के कि चलो मतलब सही ट्रैक पर हम लोग जा रहे हैं। उम्मीद है अगर आपने पीछे की लेक्चर को अगर देखा होगा तो आप और पेपर देखा होगा यूपी पीसीएस का तो आपको पता चल गया होगा। तो मज़ा आ गया देख के। उम्मीद है कि आगे हम लोग जो एग्ज़ाम देने वाले हैं उसमें आपको इसका ज़रूर लाभ हो। खैर चलते हैं, शुरू करते हैं। तो ध्यान रखिएगा, सवाल आपसे पूछ सकता है और ये BPSC में पूछा भी गया था, 64 BPSC में पूछा गया था कि बोर्नियो, फिर ग्रीनलैंड और पापुआ न्यू गिनी, इस तरह करके क्वेश्चन आया था। उसमें जो है द्वीपों को पूछा था कि सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है। तो, तो ध्यान रखिए ये सवाल पूछा जा चुका है। तो ध्यान रखिएगा आप, ये जो पापुआ न्यू गिनी है ये ग्रीनलैंड के बाद दूसरा सबसे बड़ा द्वीप है। इसका मतलब जो सबसे बड़ा द्वीप है ये कौन सा है? ग्रीनलैंड। अच्छा, ये देखिए ये पूछता कैसे है, पापुआ न्यू गिनी जो है ये कहाँ स्थित है? तो ध्यान रखिएगा प्रशांत महासागर में। कहाँ पर है? प्रशांत महासागर में। अच्छा, यहाँ देखिए पापुआ न्यू गिनी और ऑस्ट्रेलिया, ये वाला जो आप फिगर देख रहे हैं इस तरह से संरचना जो बना हुआ है ये अपना ऑस्ट्रेलिया है। ध्यान रखिएगा पापुआ न्यू गिनी ऑस्ट्रेलिया के बीच में टॉरस जलसंधि है। टॉरस जलसंधि, सवाल आपसे पूछ सकता है कि टॉरस जलसंधि स्थित है डैश। तो ध्यान रखिए पापुआ न्यू गिनी और ऑस्ट्रेलिया के बीच में। याद कैसे रखेंगे कि पप्पू को आस है टॉस जीतेगा, ठीक है। पप्पू से आपको याद रखना है पापुआ न्यू गिनी, आस से ऑस्ट्रेलिया, टॉस जीतेगा।
ठीक है, टारस जल संधि। आगे अगर आप इधर देखेंगे तो देखिए यहाँ पर एक खाड़ी है, कारपेंट्रिया की खाड़ी। मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल आपसे पूछ लेगा, कारपेंट्रिया की खाड़ी से संबंधित महाद्वीप है तो ऑस्ट्रेलिया। फिर देखिए इंडोनेशिया यहाँ पर है और ऑस्ट्रेलिया, इसके मध्य में अराफुर सागर है, अराफुर सागर, ध्यान रखें। और देखिए यहाँ पर बोनापार्ट की भी खाड़ी है। चलिए आगे देख लेते हैं। पहला नंबर पर देखिए क्वींसलैंड, जिसकी राजधानी ब्रिस्बेन है, ठीक है। फिर दूसरे नंबर पर आप देखेंगे यह इन सभी प्रांतों में बटा हुआ है, न्यू साउथ वेल्स जिसकी राजधानी सिडनी है। अगला है विक्टोरिया, नंबर फोर है दक्षिणी ऑस्ट्रेलिया एडिलेड, पांचवा है पर्थ जो कि पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है, और छठा है उत्तरी डार्विन, उत्तरी प्रदेश जिसकी राजधानी डार्विन है। तो इस तरह से यह छह भागों में यह विभाजित है, इसको ध्यान रखिएगा। इस साइड में हो गया प्रशांत महासागर, इधर हो गया हिंद महासागर। अगर आप नीचे देखेंगे तो यहाँ पर देखिए एक स्पेंसर की खाड़ी यहाँ पर आपको दिख रही होगी। सवाल पूछ सकता है कि आप, आपको स्पेंसर की खाड़ी से संबंधित महाद्वीप, तो ध्यान रखिएगा ऑस्ट्रेलिया। स्पेंसर की खाड़ी, अराफुर सागर, बोनापार्ट, उसके बाद एक और हम लोगों ने देखा था कारपेंट्रिया की खाड़ी, ये सब जो है ऑस्ट्रेलिया से संबंधित है। यहाँ पर देखेंगे आप कैनबेरा, कैनबेरा मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ तो ये है कि ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया के बीच में कौन सी जल संधि है। बहुत बार सवाल पूछा गया, ध्यान रखिएगा, बांस जल संधि। बांस जल संधि ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया के बीच में स्थित है। बात करें तस्मानिया की तो ध्यान रखिएगा इसकी राजधानी होबर्ट। चलिए आगे देखते हैं। कहता है कि क्षेत्रफल के आधार पर ऑस्ट्रेलिया सबसे छोटा महाद्वीप है। ऑस्ट्रेलिया को प्यासी भूमि का देश कहते हैं। सवाल आपसे पूछ सकता है कि निम्न में से किस महाद्वीप को प्यासी भूमि का देश कहते हैं, तो ध्यान रखिएगा ऑस्ट्रेलिया को। इसके अलावा देखिए, इसके अलावा देखिए ऑस्ट्रेलिया को the land of golden fleece भी कहा जाता है। सवाल आपसे पूछ देगा the land of golden fleece किसे कहते हैं, ऑस्ट्रेलिया को। प्यासी भूमि का देश किसे कहते हैं, ऑस्ट्रेलिया को। तो ध्यान रखिए ये सब पूछ सकता है। मकर रेखा जो है ऑस्ट्रेलिया के मध्य से गुजरती है। बहुत आसान सवाल, सीधा सवाल आपसे पूछ सकता है कि कौन सी रेखा ऑस्ट्रेलिया के मध्य से गुजरती है, कर्क, भूमध्य, इस तरह से, तो ध्यान रखिएगा मकर रेखा। ऑस्ट्रेलिया में छः प्रांत और दो केंद्र शासित प्रदेश है। ये केंद्र शासित प्रदेश है तस्मानिया, जो कि आपने देखा कि तस्मानिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में बांस जल संधि है, और एक हो गया कैनबेरा।
अब देखिए जैसे इसको आप कैसे याद रखेंगे, B S C M A P H D, B से ब्रिस्बेन, एस सिडनी, सी से कैनबेरा, एम से मेलबर्न, ए से एडिलेड, पी एच से पर्थ और डी से डार्विन। ध्यान रखिएगा। यहाँ पर देखिए प्रीवियस ईयर में पूछा गया है कि ऑस्ट्रेलिया में एमू एवं कोकाबर्रा पक्षी पाया जाता है। कोकाबर्रा को लाफिंग जैकास भी कहते हैं, ध्यान रखिएगा। किस पक्षी को लाफिंग जैकास कहते हैं? कोकाबर्रा को। एक पक्षी है एम पक्षी, यह उड़ नहीं पाता है लेकिन तेज दौड़ता है। लायर बर्ड जो है आपसे पूछ लेगा कि लायर बर्ड जो है किस महाद्वीप में पाया जाता है, तो ध्यान रखिएगा लायर बर्ड जो होता है ये ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। क्लियर है? छह प्रांत दो केंद्र शासित प्रदेश हैं। अब देखिए यहाँ पर प्रमुख पर्वत जैसे कि Reynolds range, MacDonnell range, Darling range, Great Mountain, Broken Hills, Great Dividing Range important है, बहुत बार पूछता है कि ग्रेट डिवाइडिंग रेंज कहाँ पर स्थित है। इसी में देखिए आ जाता है New England, Blue Mountain most important, ऑस्ट्रेलियाई अल्पास। तो ये सारे इसके प्रमुख पर्वत हैं। इनको हमें याद कैसे करना है, देखिए कि रोनाल्डो की डार्लिंग, रोनाल्डो की डार्लिंग नई नई इंग्लैंड गई, न्यू इंग्लैंड, नई नई इंग्लैंड गई, मैकडोनाल्ड में जो है खाना खाई, ब्लू माउंटेन पर चढ़ी और बाद में जो है रोनाल्डो का heart broken, broken hills, heart broken करके चली गई। ध्यान रखिएगा, Great Dividing Range, Ronald range, MacDonnell range, Darling range, Grey Mountain, Blue Mountain, ये सब जो है ऑस्ट्रेलिया में है। रोनाल्डो की डार्लिंग नई नई इंग्लैंड गई, मैकडोनाल्ड में खाना खाई, ब्लू माउंटेन पर चढ़ी, बाद में रोनाल्डो का हार्ट ब्रेकन कर दी। तो ये बहुत आसानी से आपको याद हो जाएगा। ठीक है, इंपॉर्टेंट इसमें हमारा ब्लू माउंटेन है, ग्रेट डिवाइडिंग रेंज है, जो कि बहुत बार पूछा गया है, लेकिन हमें ध्यान में सब रखना है कि MacDonnell range, Broken Hills, Darling range. चलिए आगे देखते हैं। कहता है कि जो ग्रेट डिवाइडिंग रेंज है ये ऑस्ट्रेलिया की सबसे लंबी पर्वत श्रेणी है, जो कि विश्व की चौथी सबसे लंबी पर्वत श्रेणी है। तो ध्यान रखिए, इंपॉर्टेंट है, सवाल आपसे पूछ सकता है कि ऑस्ट्रेलिया की सबसे लंबी पर्वत श्रेणी कौन सी है, ग्रेट डिवाइडिंग रेंज। उसके अलावा माउंट कोसयुस्को, कोस युस्को ये ऑस्ट्रेलिया की सबसे ऊंची चोटी है, ध्यान रखिएगा। सबसे लंबा जो है पर्वत श्रेणी वो है हमारा ग्रेट डिवाइडिंग रेंज, लेकिन सबसे ऊंचा चोटी पूछे तो वो है कोसयुस्को, ये ऑस्ट्रेलिया की सबसे ऊंची चोटी है। चलिए आगे देखेंगे ऑस्ट्रेलिया के प्रमुख पठार, तो देख लीजिए सवाल बनता है, हैमरसले पठार, किम्बर पठार, अर्नइम पठार, टुअम्बा पठार।
टुअम्बा पठार पूछा गया है, ध्यान रखिएगा। यहाँ पर अगर आप देखेंगे फिगर में तो देखिए दो प्रायद्वीप भी आपको, दो तीन प्रायद्वीप दिख रहे होंगे, जैसे कैपयार्ड प्रायद्वीप, अर्नइम प्रायद्वीप और यहाँ पर है आयर प्रायद्वीप। तो ध्यान रखिए ये प्रमुख प्रायद्वीप हैं जो कि ऑस्ट्रेलिया में हैं। इसके अलावा पठार आपसे पूछ सकता है कि टुअम्बा पठार कहाँ पर है। सवाल आपसे पूछ सकता है किम्बर पठार कहाँ पर है, किम्बरले, हैमर्सले, अर्नइम पठार। तो ध्यान रखिएगा ये सब ऑस्ट्रेलिया के प्रमुख पठार हैं, हैमर्सले, किम्बर, अर्नइम, टुआम्बा। प्रायद्वीप तो आपने देखा, अर्निम प्रायद्वीप, कैपियार्ड प्रायद्वीप, आयर प्रायद्वीप। सवाल बनता है, ध्यान रखिएगा, सवाल पूछ सकता है कि आयर प्रायद्वीप जो है ये कहाँ स्थित है, कैपियार्ड कहाँ पर है, अर्निम प्रायद्वीप कहाँ पर है। बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया की प्रमुख नदियों के बारे में। देखिए क्या कहता है कि ऑस्ट्रेलिया की सबसे प्रमुख नदी मुर्रे एवं डार्लिंग है। मुर्रे एवं डार्लिंग, देखिए डार्लिंग रेंज भी था। सिडनी जो है मुर्रे नदी के किनारे बसा है। बहुत बार सवाल पूछा गया है सिडनी किस नदी के किनारे बसा है, मुर्रे नदी के किनारे। इसके अलावा देखिए पर्थ जो आपने देखा था पीएचडी वाला, ये जो है स्वान नदी के किनारे स्थित है। पर्थ किस नदी के किनारे स्थित है? स्वान। सिडनी, मुर्रे। आयर, देखिए आयर झील जो है ये ऑस्ट्रेलिया की सबसे बड़ी झील है और ऑस्ट्रेलिया की न्यूनतम बिंदु भी यहीं पर है। ध्यान रखिएगा आयर के बारे में आप लोगों ने क्या देखा था कि आयर एक प्रायद्वीप भी है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए तो अगर आपसे सवाल पूछ ले कि ऑस्ट्रेलिया की सबसे बड़ी झील कौन सी है तो ध्यान रखिए आयर। या सवाल आपसे ऐसे भी पूछ सकता है कि आयर झील ये जो है कहाँ स्थित है, तो ध्यान रखिए ऑस्ट्रेलिया में। फिर देख लीजिए यहाँ पर आप फिगर को अच्छे से, तो आपको याद करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। ये पर्थ हम लोगों ने देखा स्वान नदी के किनारे है। एक विक्टोरिया जो है यहाँ पर आयर झील है जो कि ऑस्ट्रेलिया का सबसे बड़ा झील है। चलिए आगे देख लेंगे हम लोग ऑस्ट्रेलिया के प्रमुख मरुस्थल। इसमें शामिल है ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल, बहुत बार पूछा गया, Great Sandy, Gibson, Simpson, Stuart, Tanami. याद कैसे रखेंगे? देखिए नामी विक्टोरिया, विक्टोरिया काफ़ी नामी है, नामी विक्टोरिया सैंडी और स्टुअर्ट के साथ, सैंडी एक नाम है, स्टुअर्ट बेनी एक खिलाड़ी भी हैं, ध्यान रखिएगा। नामी विक्टोरिया सैंडी और स्टुअर्ट के साथ शैम्पू लगाकर मरुस्थल में जो है ये क्या कर रही है, सन बाथ ले रही है गिर करके, जैसे सन बाथ लिया जाता है मरुस्थल में। तो नामी से याद रखिएगा तनामी, विक्टोरिया से विक्टोरिया, सैंडी सैंडी मरुस्थल, स्टुअर्ट स्टुअर्ट मरुस्थल, शैम्पू शैम्पेन और गिरकर गिब्सन बाथ ले रही है। क्लियर है? नामी विक्टोरिया किसके साथ बात ले रही है? सैंडी और स्टुअर्ट के साथ शैम्पू लगा करके। क्लियर है? याद हो गया होगा उम्मीद है आपको। अब यहाँ देखिए क्या कहता है कि ये रही डार्लिंग नदी, इधर आ रही है, और एक नदी जो है ये मुर्रे नदी। तो डार्लिंग और मुर्रे के बीच में जो जलोढ़ मैदान का क्षेत्र होता है उसे रेवरीना कहते हैं। ध्यान रखिएगा, रेवरीना। क्लियर है? चलिए आगे देख लेते हैं। यहाँ देखिए, ये है अपना ऑस्ट्रेलिया, तनामी मरुस्थल, great Sandy, Gibson, great Victoria मरुस्थल। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बिहार दरोगा में ये पूछा गया है सवाल, तो ध्यान रखिएगा कि ग्रेट बैरियर रीफ लगभग 2000 किलोमीटर तक लंबा एक प्रवाल भित्ति है, इसे समुद्री बगीचा कहते हैं। सवाल यह नहीं पूछता, सवाल पूछता ये कहाँ स्थित है, तो ध्यान रखिएगा ये जो क्वींसलैंड का उत्तर पूर्वी तट पर स्थित है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो ध्यान रखिएगा। क्वींसलैंड कहाँ स्थित है? ये ग्रेट बैरियर रीफ क्वींसलैंड के उत्तर पूर्वी तट पर। देखिए क्या कहता है कि भूमध्य रेखा से 30 उत्तर एवं दक्षिण में प्रवाल भित्ति पाई जाती है। क्यों? क्योंकि यहाँ लवणता कम होती है। क्वींसलैंड के उत्तर पूर्वी भाग में ग्रेट बैरियर रीफ है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो ध्यान रखिएगा, ये सवाल पूछा भी गया है। आगे देखते हैं, ऑस्ट्रेलिया के घास के मैदान। देखिए ऑस्ट्रेलिया के घास के मैदान को डाउन्स कहते हैं, ध्यान रखिएगा डाउन्स, ये पंपास, प्रेरी, ये बहुत पूछता है डाउन्स। डाउन्स को आप कैसे याद रखेंगे? डाउन्स को बाउंस से, ये ब्रेटली बहुत बाउंस मारता था, है ना, तो डाउन्स। कहता है कि कर्क रेखा एवं मकर रेखा के बीच पाए जाने वाले घास के मैदान उष्णकटिबंधीय घास के मैदान होते हैं। यहाँ पर इन रेखा और इस रेखा के बीच में जो घास का मैदान पाया जाएगा वो उष्णकटिबंधीय घास का मैदान होता है, जबकि आर्कटिक और अंटार्कटिक के बीच में पाया जाने वाला जो घास का मैदान है वह शीतोष्ण होता है, ध्यान रखिएगा। ऑस्ट्रेलिया के घास के मैदान को डाउन्स कहते हैं, जबकि न्यूजीलैंड के घास के मैदान को कैंटबरी कहते हैं। न्यूजीलैंड के घास के मैदान को क्या कहते हैं? कैंटबरी। आगे कहता है, यहाँ पर ध्यान रखिएगा, उत्तर पूर्व में, क्वींसलैंड के उत्तर पूर्व में ग्रेट बैरियर रीफ है, ठीक है। ग्रेट ऑस्ट्रियन बेसिन उत्सृत कूपों के लिए जाना जाता है, ये ऑस्ट्रेलिया में है। ग्रेट ऑस्ट्रियन बेसिन, इससे क्या होता है, खुद ब खुद इससे जो है जल निकलते रहता है। कहता है कि ऑस्ट्रेलिया में मेरिनो भेड़ पाया जाता है। मेरिनो भेड़ बहुत बार पूछा गया है, ये मेरिनो भेड़, जिससे जो है ऊन का उत्पादन होता है। सर्वाधिक ऊन का उत्पादन जो है ऑस्ट्रेलिया में ही होता है। और मेरिनो भेड़ के पालक को जेकारू कहते हैं, ध्यान रखिए जेकारू। ऑस्ट्रेलिया को उड़ते हुए डॉक्टर की भूमि कहते हैं, ध्यान रखिएगा, प्यासी भूमि, उड़ते हुए डॉक्टर की भूमि, ये सब ऑस्ट्रेलिया को ही कहते हैं।
ऑस्ट्रेलिया में विश्व प्रसिद्ध सोने की खान कालगुर्ली और कुलगार्डी है। एकदम इम्पोर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है कि कालगुर्ली सोने का खान कहाँ पर है, तो ध्यान रखिए ऑस्ट्रेलिया में है। बात करेंगे प्रमुख खनिजों की, तो जैसे वाइपा क्षेत्र, ये बॉक्साइट के लिए फेमस है और भंडार में ऑस्ट्रेलिया प्रथम है बॉक्साइट में, लेकिन उत्पादन में चीन आगे है, ध्यान रखिएगा। भंडार में ऑस्ट्रेलिया फेम मतलब फर्स्ट नंबर पर है, लेकिन सबसे ज़्यादा उत्पादन चाइना में होता है। अगला है मैरी कैथलीन क्षेत्र, ये यूरेनियम के लिए फेमस है। Broken Hills most important question, बहुत बार पूछता है कि जो जुड़वा खनिज के लिए प्रमुख क्षेत्र है ब्रोकन हिल्स, जुड़वा खनिज सीसा जस्ता इसमें पाया जाता है। पिलबरा क्षेत्र, ये लौह अयस्क और कोयला के लिए फेमस है। ये सब ध्यान रखिए, ज़्यादा पूछता नहीं है, लेकिन ये सब कुछ पूछा हुआ है, कालगुर्ली, काल कुलगार्डी, लेकिन हमें पढ़ लेना है क्योंकि आजकल पैटर्न बहुत बदल रहा है, कुछ भी पूछ दे रहा है। आगरले खान हीरा हेतु प्रसिद्ध, पिंक डायमंड यहाँ पर पाया जाता है। नेक्स्ट है एलिस स्प्रिंग, ये पेट्रोलियम के लिए फेमस है। देखिए ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासी को एब्रो एबोरिजिनल कहते हैं, ये ध्यान रखिएगा, एबोरिजिनल किसे कहते हैं? ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासी को। और यहाँ का राष्ट्रीय प्रतीक कंगारू है, ध्यान रखिए। यहाँ पर आप देखिए पूछा हुआ है कि विश्व में सर्वाधिक ऊन जो है निर्यातक देश कौन सा है, तो ऑस्ट्रेलिया है। यूरेनियम उत्पादन में ऑस्ट्रेलिया तीसरे स्थान पर है। बॉक्साइट मतलब जो भंडारण में है ये पहले पर, उत्पादन में चीन। सर्वाधिक सीसा का उत्खनन जो है ये ऑस्ट्रेलिया में होता है, तो इस चीज़ को भी ध्यान में रखिए। बात करेंगे अब न्यूजीलैंड की, तो देखिए कहता है न्यूजीलैंड की खोज कैप्टन कुक ने की थी। न्यूजीलैंड जो है ये दो द्वीपों का समूह है, क्या क्या? उत्तरी एवं दक्षिणी द्वीप। उत्तरी द्वीप की खोज कैप्टन कुक ने और दक्षिणी द्वीप की खोज तस्मान ने की थी। तस्मान ये हॉलैंड का निवासी था, ध्यान रखिए। कहता है कि ऑस्ट्रेलिया एवं न्यूजीलैंड के बीच तस्मान सागर है। मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल बन सकता है कि ऑस्ट्रेलिया एवं न्यूजीलैंड के बीच कौन सा सागर है? तस्मान सागर, ठीक है। और उत्तरी एवं दक्षिणी जो न्यूजीलैंड जो दो भागों में बटा है उसके बीच में कुक जल संधि है। कुक, कैप्टन कुक ने इसको खोजा था। न्यूजीलैंड को पूर्व का ब्रिटेन कहते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट। निम्न में से किसे, किस देश को पूर्व का ब्रिटेन कहते हैं? न्यूजीलैंड को। न्यूजीलैंड का जो सर्वाधिक जनसंख्या वाला नगर है ये ऑकलैंड है। न्यूजीलैंड की राजधानी वेलिंगटन है। यह विश्व की सबसे दक्षिणतम राजधानी है। मोस्ट इंपॉर्टेंट बन गया सवाल। सवाल आपसे पूछ सकता है कि विश्व की सबसे दक्षिणतम राजधानी कौन सी है। नीचे चार ऑप्शन दे देगा, इसमें एक वेलिंगटन रहेगा, तो ध्यान रखिएगा। सबसे उत्तर वाला आपको कमेंट करके बताना है।
कहता है न्यूजीलैंड की सबसे ऊंची चोटी माउंट कुक है, सबसे लंबी नदी बैकाटो नदी है, बैकाटो। न्यूजीलैंड के मूल निवासी माओरी जो हैं के नाम से जाने जाते हैं और एक नदी है बांगानुई नदी, बांगानुई, इसको ये लोग पवित्र मानते हैं, इसलिए न्यूजीलैंड की संसद ने बांगानुई नदी को जीवित संस्था घोषित किया है, ध्यान रखिएगा। आगे कहता है न्यूजीलैंड का घास का मैदान कैंटबरी कहलाता है, पीछे हम लोगों ने पढ़ा था ऑस्ट्रेलिया का डाउन्स, यह शीतोष्ण घास का मैदान है। कीवी पक्षी न्यूजीलैंड का राष्ट्रीय प्रतीक है, ठीक है, कंगारू ऑस्ट्रेलिया का है। तो ऑस्ट्रेलिया से संबंधित इतना इंपॉर्टेंट फैक्ट बनता है, इसको एक दोबारा आप रिवाइज कर लीजिए, पीडीएफ टेलीग्राम पर मिल जाएगा। तो सिर्फ आपको देखते चलना है, रटना कुछ भी नहीं है। हर टॉपिक को जो है रिवाइज जितना ज़्यादा आप करेंगे उतना चीज़ आपको आसानी से याद होगा। उम्मीद है आपको ये अच्छे से रिवीजन हुआ होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।